जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। तो आज हम सीबीएसई का एक बहुत बड़ा इन्फॉर्मेशन लेकर के आए हैं अपने CBSE Board students के लिए। सो गाइस, अभी आप जान रहे हैं जैसे आज 9 अगस्त है और आज के दिन ही जो री एग्जामिनेशन के फॉर्म है सीबीएसई ने उसको लॉन्च किया है और इसके साथ साथ जो Dispute Committee का जो फॉर्म है उसको भी बताया है, या अपने इन्फॉर्मेशन में Dispute Committee के बारे में कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें बताया है जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। जो सीबीएसई ने नोटिस जारी किया है उस नोटिस में Dispute Committee को चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। ठीक है, चार पार्ट में Dispute Committee को डिवाइड किया गया है, जिसमें से जो हमारा फर्स्ट पार्ट, पार्ट है और जो सेकंड पार्ट है, इन दो पार्ट में सिर्फ और सिर्फ मार्क्स रीचेकिंग के बारे में जिक्र है। यानी कि यदि आपको लगता है कि आपका मार्क्स करेक्ट नहीं है तो आप उसके अनुसार अपने मार्क्स की रीचेकिंग करा सकते हैं। यानी कि जो भी आपके स्कूल से मार्क्स भेजा गया है, यदि सीबीएसई ने उस मार्क्स को आपके रिजल्ट पे फीड नहीं किया है तो उस कंडीशन में आप अप्लाई कर सकते हैं कि हम मार्क्स रीचेकिंग कराना चाहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला Dispute Committee में फर्स्ट और सेकंड पार्ट में सिर्फ यही मेंशन है कि हम अपने मार्क्स की रीचेकिंग कराने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सेकेंड पार्ट में आप रॉन्ग अपलोडिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं कि आपकी जो मार्क्स की अपलोडिंग हुई है वो अपलोडिंग सही नहीं हुई है। ठीक है, और Dispute Committee उस चीज़ की जांच करेगी और जांच करने से यदि उसे लगता है कि हाँ आपका मार्क्स रियली में सही अपलोड नहीं किया गया है तो आपके मार्क्स बढ़ने के चांसेस होंगे। ठीक है, लेकिन जहाँ तक मेरा अनुमान है कि जो Dispute Committee है, Dispute Committee सिर्फ नाम के लिए बनाई गई है, ये जनरली बच्चों के फेवर में बिल्कुल ही नहीं है। ठीक है, क्योंकि जो चौथी इसकी पॉलिसी है, चौथी पॉलिसी ये है कि जो आपकी मार्किंग स्कीम है, अगर हम ट्वेल्थ के मार्किंग स्कीम की बात करें तो thirty ratio thirty ratio forty ये मार्किंग स्कीम है, जिसमें थर्टी परसेंट क्लास टेंथ का रिजल्ट लिया जाएगा, थर्टी परसेंट क्लास इलेवेंथ के मार्क्स को लिया जाएगा और फोर्टी परसेंट क्लास ट्वेल्थ के प्री बोर्ड मार्क्स को लिया जाएगा। ठीक है, तो आप इस मार्किंग स्कीम को चैलेंज नहीं कर सकते हैं। स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है Dispute Committee का जो, अ, चौथा पार्ट है, इस चौथे पार्ट के जस्ट नीचे नोटिस में लिखा हुआ है कि आप सीबीएसई के thirty ratio thirty ratio forty जो मार्किंग स्कीम है उसको आप चैलेंज नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए, जो भी अभी तक मैंने जो भी आपको बताया कि जो Dispute Committee है, Dispute Committee जो है अपने आप को कितने पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, तो इसके अनुसार आपकी मार्किंग होनी है। ठीक है, अब सबसे मेन मुद्दा समझ लो क्या है कि पहली बात तो यह है कि जो भी मार्क्स रीचेकिंग होगी, मार्क्स रीचेकिंग के लिए आपके स्कूल वाले यदि मेल करते हैं या कह सकते हो कि आपके स्कूल वाले ऐसा इन्फॉर्म करते हैं सीबीएसई को कि आपके मार्क्स की फीडिंग सही नहीं हुई है, इन that case CBSE उस पर जांच करेगी। ओके, अब ज़रा सोचो, सोचने वाली बात यह है कि स्कूल क्यों कहेगा कि हमसे ऐसा मिस्टेक हुआ है, या स्कूल ऐसा क्यों कहेगा कि हमने गलत मार्क्स फीड किया है, वो अपना रेपुटेशन क्यों गिराना चाहेगा। मतलब कुल मिलाकर Dispute_Committee बच्चों के सपोर्ट में है ही नहीं, सिर्फ नाम के लिए बच्चों को एक सांत्वना देने के लिए Dispute_Committee के बारे में कहा जा रहा है। ठीक है, यानी कि सीबीएसई ने बच्चों को सिर्फ मूर्ख बनाया है, सिर्फ उनको सांत्वना देने का काम किया है Dispute_Committee के नाम पर। अब रहा सवाल री एग्ज़ाम का, तो जो री एग्ज़ाम होना है आपका, री एग्ज़ाम का डेट जैसे कि हमने पहले प्रीवियस वीडियो में बताया था कि सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त से आपका री एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला था और सिक्सटीन अगस्त से लेकर फिफ्टीन सितंबर तक आपका री एग्ज़ाम होना था, जिसको पोस्टपोन कर दिया गया है और इसको, अ, ट्वेंटी फाइव अगस्त से स्टार्ट कराया जाएगा और फिफ्टीन सितंबर तक इस, अ, एग्ज़ाम को ख़त्म करा दिया जाएगा और इसका रिज़ल्ट थर्टीथ ऑफ सितंबर तक घोषित कर दिया जाएगा। लेकिन कल के, अ, नोटिस में, नाइन के नोटिस में ये बताया गया है कि कोविड सिचुएशन को देखते हुए ही री एग्जामिनेशन कराया जाएगा, यानी कि यदि कंडीशंस अच्छे होते हैं, कोविड कंडीशन अच्छा होता है, मतलब अभी केसेस कम होंगे, तो इन that case री एग्ज़ाम कराया जाएगा। और सीबीएसई को यदि ऐसा लगता है कि कोविड कंडीशन सही नहीं है, यानी कि जो माहौल है माहौल ठीक नहीं है, तो इन that case आपका एग्ज़ाम और ज़्यादा पोस्टपोन्ड हो सकता है। ठीक है, तो ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के साथ आप हमारे साथ बने रहिए। तब तक के लिए विदा लेते हैं। Thank you guys, जय हिंद।